अस्सलाम वालेकुम, welcome back to authentic Indian cook and vlogs YouTube channel. आज हम लेकर आए हैं मिक्स मूंग दाल चना chaat recipe, जो चटपटा, तीखा और मीठा होता है टेस्ट में। परफेक्ट रेसिपी है Iftar के लिए। ये रेसिपी आप बनाइए और अपना experience शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में कि रेसिपी आपको कैसी लगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेल आइकॉन के साथ। अगर आप बेल को क्लिक करोगे तो मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बहुत जल्द पहुंचेंगी, पहले पहुंचेंगी। मैंने अपने चैनल पर रमज़ान शरीफ से रिलेटेड बहुत सारे recipes अपलोड किए हैं। यूट्यूब पर जाकर authentic Indian cook and vlogs के नाम से सर्च करिए और अच्छे अच्छे recipes देखना भूलिएगा मत, जो हेल्पफुल होंगे रमज़ान शरीफ में। अब हम हमारी रेसिपी की तरफ आते हैं। मैंने यहाँ पर 100 ग्राम्स हरी मूंग दाल, काले चने रात भर भिगोकर उबाल लिए हैं ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। दो बॉइल्ड पोटैटोस लिए हैं मीडियम साइज़ के, पील ऑफ कर कर छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। पैन में ऐड करिए two tablespoon cooking oil, half teaspoon ज़ीरा और वन मीडियम साइज़ ऑनियन बारीक कटा हुआ। मीडियम फ्लेम पर हम हल्के से फ्राई करेंगे, हमें ओवर कुक नहीं करना है, इस बात का ख्याल रखिए। नेक्स्ट ऐड करिए बॉइल्ड पोटैटोस, इसे भी हम वन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरह से कंसिस्टेंसी होने के बाद नेक्स्ट ऐड करिए टमाटर। एक टमाटर मैंने कट कर कर ऐड किया है। उबले हुए काले चने ऐड कर दें। यहाँ पर मैंने काले चने और मूंग दाल बहुत सॉफ्ट किया है क्योंकि मेरे पास इसी तरह से खाना पसंद करते हैं। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून chaat मसाला ऐड किया है। आप मिर्ची और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। अच्छे से मिक्स कर लें। वन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करिए। वन मिनट के बाद हमारा ये मिक्सचर रेडी है। स्टोव का फ्लेम बंद कर दें, थोड़ा सा ठंडा होने दें। मैंने यहाँ पर दही लिया है हंड्रेड ग्राम्स। ये घर का दही है, मीठा दही है। वन टीस्पून शुगर ऐड करिए, अच्छे से मिक्स कर लें। सर्व करने के लिए एक बड़ा सा बाउल लिया है। फर्स्ट हम डालेंगे मूंग दाल, आलू और काले चने का मिक्सचर।
दही ऐड करिए। दही अगर आप ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनता है। जिन्हें चटपटा खाना पसंद है तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। दो पिंच लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करें और अनार दाना ऊपर से ऐड कर दें। पोमोग्रेनेट सीड्स का टेस्ट क्रंचीनेस chaat में बहुत ही अच्छा आता है। अगेन हम ऐड करेंगे रिमेनिंग मिक्सचर मूंग दाल और चना chaat का। सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दही ऐड करिए, लाल मिर्च पाउडर और थोड़े से अनारदाने ऊपर से स्प्रिंकल कर दीजिए। देखिए अब ये हमारा मिक्स मूंग दाल चना chaat recipe रेडी है सर्व करने के लिए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। आपका एक लाइक और एक कमेंट हमें हौसला अफजाई देता है और अच्छे recipes बनाने के लिए। शेयर करना मत भूलिए और मेरे चैनल से जुड़े रहिए बेल आइकॉन क्लिक करके। अब मुझे इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।